नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Local18, मैं आपके साथ विनय अग्निहोत्री। आज हमारे साथ जुड़ चुकी हैं कौन बनेगा करोड़पति की हर्षा वर्मा जी। मैम बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you so much.
आप अपने बारे में थोड़ा बताइए कि आप क्या हैं?
मैं एक प्राइवेट स्कूल में टीचर हूँ, प्लस ट्यूशन्स भी लेती हूँ बच्चों की। आ, बस इतना ही है कि पढ़ाना है, पढ़ना पढ़ाना ही, यही मेरा काम है बस।
कब से आप टीचर हैं इसके बारे में?
मुझे 21 साल हो गया है पढ़ाते हुए। जी, मैं कॉमर्स की टीचर हूँ। कॉम
करोड़पति जो आप गई हैं KBC में, कैसे आइडिया आया आप तक की कैसी जर्नी रही आपको कि KBC में जाना है, कौन बनेगा करोड़पति में?
आ, मेरा नॉलेज बहुत अच्छा है, मतलब मैं मेरे को पढ़ने का बहुत शौक है और वहाँ पर यही चीज़ बार बार बोली जाती है, अमिताभ सर जब भी ऐड आता है कि आपका ज्ञान आपको यहाँ लेकर आएगा, और वहाँ जो कंटेस्टेंट आते हैं उनसे भी मैं हर बार यही, तो मैंने कहा मेरे पास भी ज्ञान है तो मैं भी कोशिश कर सकती हूँ कि मैं वहाँ जा सकती हूँ। और मैंने कोशिश तो मैं काफ़ी सालों से कर रही थी, मगर इस बार मैं पहली बार में ही चुनी गई और मैं हॉट सीट तक आ गई, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी।
कितने सालों से आप जो है इसकी कोशिश कर रही थी?
मैं पहले सीज़न से ही कोशिश कर जी, फर्स्ट सीज़न जब से स्टार्ट हुआ है, मतलब ये पंद्रहवां सीज़न है, तो पहले सीज़न से देखिए मैं पंद्रहवें सीज़न में मैं अब फाइनली आ गई हूँ।
फर्स्ट सीजन से?
मगर ये रहा कि मैंने ज़्यादा कोशिश नहीं की कि मेरा नंबर बार बार चुना गया हो, मैं पहली बार में मेरा नंबर चुना गया और मैं पहली बार में हॉट सीट पर ही आ गई हूँ।
थोड़ा सा अगर हम प्रोसेस के बारे में जानना चाहेंगे कि आपने कैसे अप्लाई किया, क्या क्राइटेरिया था आप जो है KBC में पहुंचने तक का?
जी, वो सारा क्राइटेरिया तो पहले सोनी वाले बता ही देते हैं कि 18 इयर्स के अबव होना चाहिए और ये सारी चीज़ें। बट सबसे बड़ी चीज़ ये रहती है कि अमिताभ सर अप्रैल में आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, तो क्वेश्चंस के आप आंसर देते रहिए। आंसर देते रहेंगे तो क्या रहता है कि आपका वो चीज़ बनी रहेगी कि वहाँ पर आपका नंबर सेव होता जाता है कि आप नंबर आपके नंबर से आ रहा है आ रहा है, तो किसी ना किसी क्वेश्चन पर आपका नंबर चुना जा सकता है। फिर उसके बाद फिर जो आगे का प्रोसेस होता है तो वो उस प्रोसेस को अगर आपने पार कर लिया तो फाइनली आप पहुँच जाते हैं। मतलब वो प्रोसेस थोड़ा सा लेंदी होता है कि आप, मगर उसमें सिर्फ आपका ज्ञान काम आता है। उसमें आपका कुछ चीज़ें ये नहीं है कि आपको कुछ नहीं पता है, मतलब फिर आपसे कहीं से भी कुछ भी पूछ लिया जाता है और आपके पास उसका जवाब होना चाहिए। तो
अगर मैं पूछ रहा हूँ कि कितने कॉम्पिटिटर थे जो इसमें गए थे?
जी, करीबन दस हज़ार लोग आए थे। मतलब आ, मुझे ये बोला गया था कि आप पूरे इंडिया में से इंडिया में से लाखों करोड़ों लोग जब अमिताभ सर क्वेश्चन पूछते हैं तो अपने नंबर से उस क्वेश्चन का आंसर देते हैं, बट जो फाइनल उनका कंप्यूटर जी जो नंबर चुनते हैं तो उसमें से दस हज़ार, नौ दस हज़ार।
क्या क्या माइंडसेट था कि दस हज़ार लोगों में जो है दो सौ के अंदर आना है हमको, क्या आप सोच रहे थे उस समय?
मुझे ये था कि मेरे को आना ही है, मतलब अगर मेरा नंबर आ गया है, क्योंकि कई लोगों ने ये बोला कि हम मतलब मुझसे मेरे हस्बैंड के फ्रेंड वगैरह काफ़ी एक जा चुके हैं, मतलब उनका नंबर भी सिलेक्ट हुआ था, वो भी गए थे ऑडिशन वगैरह देने, बट फाइनली उनका नहीं हुआ था, तो वो बोले थे कि ऐसा नहीं होता है। मगर मैंने सबसे यही बोला कि अगर मेरा नंबर सेलेक्ट हुआ है तो मैं आपको आगे तक जाके बताऊँगी। ये नहीं बोला था कि हॉट सीट जाऊँगी, बट मैं ये है कि मैं टॉप टेन जो मेरा है कि मुझे वहाँ बैठना है, तो वो मेरा उद्देश्य था, वो मैं वहाँ तक पहुँच गई।
अच्छा मैडम तो कुछ सवाल जवाब पे आते हैं कि क्या क्या आपसे जो है सवाल पूछे गए KBC के दौरान?
मोस्टली थोड़े से एंटरटेनिंग क्वेश्चन भी थे। गाना पूछा, मतलब गाने की धुन बजाई गई, मतलब गाना बजाया गया, तो उस पर पूछा गया था कि ये कौन सी मूवी का गाना है, मतलब इसमें कौन सा गाना है। तो वो ये था कि मेरा जो शुरू से हॉबी रही है, तो वहाँ पर मैंने बताई थी कि मेरा डांस हॉबी है, तो मैं वहाँ पर अमिताभ सर के सामने ऐसी ही शुरू हो गई, मतलब बैठे बैठे ही डांस करने लगी थी हाथों से, मतलब ऐसे पैर मुझे उतर के डांस करने की जरूरत नहीं, स्लो सॉन्ग पर मेरे को खूब अच्छा। तो अमिताभ सर बहुत इंप्रेस हो गए उस चीज़ से कि हमने आपसे डांस करने का थोड़ी बोला था, हमने तो सर आपसे क्वेश्चन का बोला था। तो वो मैंने कहा नहीं सर मेरी हॉबी रही है और जैसे ही गाना बजता है चाहे कोई भी गाना हो, आप मुझसे दूरदर्शन की न्यूज़ पे भी <laughs> डांस करवा लीजिए, मतलब मैं उसमें तैयार रहती हूँ। तो मतलब वो चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग रही, वहाँ काफ़ी लोगों ने उस चीज़ को इन्जॉय किया। प्लस ये था कि एक क्वेश्चन पूछा गया था कि मेरे सामने पाइप, गैस का पाइप रखा हुआ था, मतलब जो हम सिलेंडर में पाइप लगाते हैं गैस में, तो वो सिलेंडर, तो वो अमिताभ सर मुझसे पूछे कि ये किस चीज़ में यूज़ होता है, तो मैं मैंने बोला कि ये आ, मतलब सिलेंडर के लिए, तो कहते हैं हमें पता ही नहीं था ये पाइप होता क्या है, हमने कभी नहीं देखा। तो मैं उनसे बोली कि सर आप किचन में जाते हैं क्या, आपके किचन में सिलेंडर है क्या? तो वो बोले कि आपको कैसे पता मेरे सिलेंडर, मेरे यहाँ सिलेंडर नहीं है। मैंने कहा मोस्टली क्या होता है कि हमारे यहाँ जो इंडियन किचन, मतलब जो बाहर की किचन, इंडियन किचन जैसे जो छोटी सिटीज़ है वहाँ तो सिलेंडर हो रहा है, बट मेट्रो सिटीज़ में आजकल पाइपलाइन हो गई है ना, तो वो पाइपलाइन मैंने कहा कि आ, वो होगी आपके यहाँ। कहले अरे देवी जी हमारे यहाँ तो हम सोते ही हमारा बिस्तर ही वहाँ पर किचन में, मतलब बहुत फनी है वो। आप उनसे एक क्वेश्चन पूछेंगे ना, वो आपको दस जवाब मतलब उसके दे देंगे। आपका ये ऐसा नहीं रहेगा कि हाजिर जवाब, अगर हम आपसे कुछ पूछ रहे हैं तो वो चीज़ आप उनके सामने नहीं घबराओ और आप उनसे नॉर्मली बात करो ना, तो वो आपको बहुत अच्छा हाजिर जवाब, वो अमिताभ सर मतलब ये कहेंगे कि उनके पास क्विक आंसर होते हैं। जब सिर्फ मैंने इतना पूछा कि आप किचन में जाते हैं, वो कहते हैं हम सोते ही <laughs> वहाँ किचन में हैं, तो फिर बहुत बड़ी बात वो हो जाती है।
अच्छा आपने कितने सवालों का जवाब दिया?
मैं अभी बारह तक तो आ गई हूँ, अब आज मेरा टेलीकास्ट होगा कि मैं आगे जाती हूँ कि नहीं, ये तो आप लोग देखिएगा आज रात नौ बजे।
ये बारहवां सवाल कितने रुपए का था?
बारहवां सवाल था बारह लाख पचास हज़ार का। तो बारह लाख पचास हज़ार में आ, ये क्वेश्चन था कि आ, मतलब जो अभी मोका तूफान आया है तो वो उसका नाम किस देश ने दिया। तो जब आप बहुत सारा पढ़ के चले जाते हो ना, तो अभी बहुत सारे तूफान आए, तो मेरे को, मैं नाम सबके याद करके गई थी, बट वो ये हो जाता ना कि एकदम से वो चीज़ तो क्लिक नहीं हुई, तो फिर मैंने डबल डिप ली, तो डबल डिप में मेरा आंसर सही था, तो मैं बारह पचास तक पहुँच गई।
क्या और आगे के क्या प्लान्स हैं आपके जो है?
आगे का मैं फाइनल, मतलब मैं शुरू से अमित सर से भी बोल कर आई हूँ कि मुझे मेरे बच्चों का फ्यूचर बनाना है, तो जो भी मैं धनराशि जीतूंगी मेरे बच्चों की पढ़ाई पर ही लगाऊंगी, मेरे को उनकी पढ़ाई ही करवानी है आगे जाके बहुत आ, मतलब जो भी उनके हायर स्टडीज़ हैं उस हायर हायर स्टडीज़ में ही वो पैसा लगाना चाहूँगी मैं।
आपने जो बारहवें सवाल के दौरान लाइफ टाइम भी इस यूज़ किया था क्या?
बारहवें सवाल पे किया था मतलब तेरहवें सवाल में भी अभी तो मैं कर चुकी हूँ लाइफ लाइन मतलब अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है। अब आगे देखते हैं रिज़ल्ट क्या आता है। जी।
बहुत बहुत मैम धन्यवाद Local18 बात।
Thank you sir, thank you.